Hello friends and welcome to Learn Easy दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक से लेके निन्यानवे तक की। एक से लेके 99 तक की संख्याओं का हम वर्ग सबसे आसान तरीके से कैसे ज्ञात करेंगे। जो वर्ग होगा वो एक से लेके निन्यानवे तक की संख्याओं का उसको सबसे सरल तरीके से ज्ञात करने की ट्रिक हम इसमें सीखेंगे। और अभी तक आपने जो पढ़े होंगे कि एक से लेकर निन्यानवे तक के वर्ग ज्ञात करने की बहुत सारी ट्रिकें हैं, लेकिन उनको कई पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ना होता है। जैसे कुछ संख्याएँ होती हैं जिनका वर्ग निकालने के लिए विशेष कंडीशंस होती हैं, जैसे उनका वर्ग जिनके इकाई का अंक पाँच है, या फिर उन संख्याओं का वर्ग जिनका इकाई का अंक चार है, या फिर जिनके इकाई का अंक दो है। लेकिन इस ट्रिक में जिसमें हम बात करेंगे, एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं का वर्ग सबसे आसान तरीके से, चाहे कोई भी संख्या हो एक से लेकर निन्यानवे, हम आसानी से ज्ञात कर लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं और बात करते हैं ट्रिक की। इस ट्रिक को शुरू करने से पहले, सीखने से पहले हम इसमें बात करते हैं जो कंडीशन लागू होगी। ये ट्रिक एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं पर लागू होगी पूरी, लेकिन इसमें जो एक्सेप्शनल केस होंगे उसमें ये है कि जो हम परिवर्तन करेंगे वो पहली उन संख्याओं के लिए जिनके इकाई का अंक एक, दो या तीन है, और दूसरा उन संख्याओं के लिए जिनका इकाई का अंक एक, दो और तीन को छोड़कर है, मतलब चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ जिनके इकाई का अंक है उनके लिए, और दूसरा एक, दो, तीन जिनके इकाई का अंक है उन दोनों के लिए थोड़ा सा कंडीशन चेंज होगी, लेकिन ट्रिक सेम है। कैसे? तो आइए शुरू करते हैं और बात करते हैं किसी संख्या के वर्ग की। मान लीजिए हम सबसे पहले बात करते हैं चौबीस की, या फिर थर्टी सिक्स की, या फिर फोर्टी टू जिसके इकाई का अंक दो है, या फिर फिफ्टी थ्री की। तो इन चारों का वर्ग हम सबसे आसान तरीके से कैसे निकालेंगे? ये दो संख्याएँ हैं जिनके इकाई का अंक दो और तीन है, मतलब एक, दो, तीन में आता है, और ये संख्याएँ जिनका एक, दो, तीन छोड़ के इकाई का अंक है। तो सबसे पहले बात करते हैं चौबीस का, तो इसका स्क्वायर हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो इसके लिए सबसे पहले जो इकाई का अंक है उसका वर्ग करेंगे और जो संख्या हमें प्राप्त होगी उसको यहाँ लिख देंगे। तो चार का वर्ग सोलह होता है, एक से लेकर दस तक का वर्ग तो बहुत ही आसानी से आप याद ही रख सकते हैं। उसके बाद की जब प्रॉब्लम आती है तो उसको हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। तो चार का वर्ग सोलह होगा, उसको हम यहाँ लिख लेंगे। अब बात करते हैं दो के वर्ग की, तो दो का वर्ग चार होगा, वह उसके दाहिनी ओर जो बाईं ओर है वहाँ लिखेंगे। ये लिख दिया हमने इसके दाहिनी ओर। अब जो हमें संख्या प्राप्त हुई चार सौ सोलह, इसके इकाई के अंक जो कि छः है उसके नीचे हम जीरो अपने आप से लिख लेंगे। अब इसके बाद क्या करना है कि जो चौबीस है इसमें इकाई और दहाई के अंक का आपस में गुणा करना है। तो चार का गुणा दो में करेंगे तो हमको आठ प्राप्त होगा, और जो भी संख्या में प्राप्त होगी गुणा करके उसका जस्ट हम डबल करेंगे, तो आठ दूनी सोलह लिख दिया हमने उसके जस्ट आगे जीरो के बाद।
दाईं तरफ़। अब क्या है, इसको हम टोटल करेंगे तो टोटल करेंगे तो छः ज़ीरो में छः आएगा, छः और एक सात और चार और एक पाँच। तो इस प्रकार जो चौबीस है, चौबीस का जो वर्ग निकलेगा वो पाँच सौ छिहत्तर आएगा। अब बात करते हैं थर्टी सिक्स के वर्ग की। छत्तीस का वर्ग कैसे निकालेंगे? जैसे हमने चौबीस का वर्ग निकाला, ठीक उसी प्रकार से हम छत्तीस का वर्ग निकालना सीखेंगे। तो छः इकाई का अंक है और तीन दहाई का अंक है। तो सबसे पहले हम इकाई के अंक का वर्ग करेंगे और लिख देंगे। छः का वर्ग छत्तीस, तीन का वर्ग नौ उसके आगे लिखेंगे। अब ज़ीरो हम अप्लाई कर देंगे जो संख्या में प्राप्त हुई है उसके इकाई के अंक के नीचे। अब हमको क्या करना है कि इन दोनों संख्याओं का आपस में गुणा करना है। तो छः का गुणा तीन में करेंगे तो अट्ठारह प्राप्त होगा और उसका जो भी संख्या में प्राप्त होगी उसका दो गुना करना है तो थर्टी सिक्स। अब इसको हम टोटल करके लिखेंगे तो छः छः और तीन नौ और नौ तीन बारह। तो इस प्रकार से जो थर्टी सिक्स है उसका जो स्क्वायर होगा वो बारह सौ छियानवे प्राप्त होगा। अब बात करते हैं अगली संख्या बयालीस की। इसका इकाई का अंक दो है। अब इसको कैसे ज्ञात करेंगे? इकाई का अंक जिसमें दो है तो दो का वर्ग हम करेंगे चार। लेकिन जब हमें सिंगल डिजिट में आंसर प्राप्त होगा इकाई के अंक का तो उसके बाद हम उस ज़ीरो अपने आप से उसके बाद लिख लेंगे। और चार का वर्ग जब हम करेंगे तो चार चाकू सोलह, चार का वर्ग जो है फोर फोर द सिक्सटीन लिख लेंगे। अब जो संख्या प्राप्त हुई उसके इकाई के अंक के नीचे ज़ीरो लिखेंगे। बाद में जो संख्या बयालीस का हमें वर्ग याद करना है तो इनमें चार और दो का आपस में गुणा करके उसका दो गुना करना है। तो दो गुना चार का गुणा दो में करेंगे तो आठ प्राप्त होगा और दो गुना करेंगे तो सोलह हमको प्राप्त होगा। जोड़ के लिखेंगे तो चार, छः, सात, आठ तो सत्रह सौ चौंसठ जो कि वर्ग है बयालीस का। अब बात करते हैं फिफ्टी थ्री की। इसमें इकाई का अंक तीन है तो जब तीन का वर्ग करेंगे तो नौ प्राप्त होगा। नौ चूंकि सिंगल डिजिट में प्राप्त हुआ है तो उसके आगे हम ज़ीरो अपने आप से लिख देंगे। अब पाँच का वर्ग करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हमको प्राप्त होगा और वो हम लिख देंगे। अब जो भी संख्या प्राप्त हुई पच्चीस सौ नौ, तो उसके इकाई के अंक के नीचे ज़ीरो लिखेंगे और पाँच का गुणा तीन में करेंगे तो पाँच का गुणा तीन में किया तो पंद्रह प्राप्त हुआ और पंद्रह का दूना करके यहाँ पर लिखेंगे तो तीस। अब जोड़ लेंगे नाइन ज़ीरो एट टू, तो इस प्रकार अट्ठाईस सौ नौ जो संख्या में प्राप्त होगी वो प्राप्त होगी तिरपन के वर्ग की। और एग्जाम्पल्स देखेंगे आसानी से, से सरल करके याद करने के लिए। तो अब बात करते हैं 86 के वर्ग की। अगर कोई भी रैंडम नंबर हम पिक करते हैं तो 86 का वर्ग तो 6 का पहले वर्ग करेंगे तो 36 लिखेंगे। इसके बाद 8 का वर्ग करेंगे तो 64 हम यहीं पे लिख देंगे। जो संख्या प्राप्त हुई उसके इकाई के अंक के नीचे ज़ीरो लिखा। अब दोनों संख्याएँ मतलब 86 में 8 और 6 का आपस में गुणा करके उसका दो गुना करेंगे तो 8 का गुणा 6 में करेंगे तो 48 प्राप्त होगा और उसका दूना करेंगे तो 96। अब इसको काउंट करके हम टोटल करके लिख देंगे तो 6 का ज़ीरो में जोड़ेंगे 6, 6 और 3 9, नौ चार तेरह और छः एक सात। तो सेवन थ्री नाइन सिक्स जो कि स्क्वायर होगा एट्टी सिक्स का। एक एग्जाम्पल और देखते हैं। मान लीजिए हमने दो और तीन का एग्जाम्पल देखा फोर्टी टू और फिफ्टी थ्री में। अब बात करते हैं नाइन्टी वन की, जिसका इकाई का अंक एक है। तो एक का वर्ग किया तो एक प्राप्त हुआ और ज़ीरो हमने अपने आप से लिख लिया। नौ का वर्ग किया तो एट्टी वन प्राप्त हुआ। संख्या में टोटल प्राप्त हुई एट वन ज़ीरो वन। इसके इकाई के अंक के नीचे ज़ीरो छोड़ेंगे। नौ का गुणा एक में नौ और उसका जो दो गुना करेंगे तो अट्ठारह। जोड़ के लिखेंगे तो वन एट टू एट। तो एट टू एट वन जो संख्या में प्राप्त हुई, यह वर्ग है हमारा नाइन्टी वन का। नाइन्टी वन का स्क्वायर हमें एट टू एट वन प्राप्त हो गया। अब मान लीजिए एक एग्जांपल और देखते हैं, सिक्सटी सेवन का। कोई भी रैंडम नंबर पिक करते हैं, सिक्सटी सेवन का स्क्वायर करेंगे तो सात का वर्ग करेंगे तो फोर्टी नाइन और छः का करेंगे तो थर्टी सिक्स। ज़ीरो लिख दिया जो संख्या प्राप्त हुई। इसके बाद क्या करना है, इन दोनों का आपस में गुणा फोर्टी टू और उसका दो गुना तो एट्टी फोर लिखिए, हम टोटल करके देखेंगे। डबल फोर एट नाइन जो कि वर्ग होता है सिक्सटी सेवन का। तो इस प्रकार देख सकते हैं कि एक से लेकर नौ तक की संख्या है। मान लीजिए कुछ कंडीशंस पाँच की आती हैं, उसमें अलग ट्रिक होती है तो पाँच का करके देखते हैं, थर्टी फाइव का करते हैं तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और तीन का स्क्वायर नौ। नौ सौ पच्चीस के नीचे ज़ीरो इकाई के अंक में और तीन का गुणा पाँच में तो पंद्रह और पंद्रह का दूना किया तो तीस, तो पाँच दो बारह, तो बारह सौ पच्चीस हमें प्राप्त हुई पैंतीस के वर्ग करने पर संख्या। तो इस प्रकार कोई भी संख्या हो एक से नाइन्टी नाइन तक की, हम उसका वर्ग बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं सिर्फ दो स्टेप्स में। हमें कुछ भी गुणा करना नहीं होगा। एक से लेकर दस तक के अगर हमें वर्ग मालूम है, एक से लेकर नौ तक के, तो हम उसको बहुत ही सरल तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे सौ से लेके नौ सौ निन्यानवे तक की जो संख्याएँ होती हैं उनका वर्ग सबसे सरल ट्रिक से कैसे ज्ञात करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें अधिक से अधिक, जिससे अधिक से अधिक छात्र इसका लाभ उठा सकें, और अपने सुझाव में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फेसबुक पर हमसे जुड़ने के लिए लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching, thank you.